कि कि मैंने जब नोट देखा तो मुझे लगा कि शायद दोनों ही मामलों के अंदर सीडिया ती गर्वर्मेंट इमार्केट उस पे से वो सेंपल्स खरीदे गए ते लिहाजा ऐसा लगा होगा कि इसकी जांच अगर कराएंगे तो उंगली केंदर सरकार पर आएगी इसलिए उस जाज को CBI में नहीं बेजा गया जिसका जवाब वही बता सकते हैं जिन्हों ने इसको भीजा अगर इस मामले के अंदर कोई धांदली हुई है नकली दवाईयां आई हैं ब्रस्ताचार हुआ है तो सरकार जो केंदर सरकार जिसके पास पावर है इन अधैकारियों के उपर कारवाही करने की वह अब तक कारवाही क्यों नहीं कर रहे हैं किस चीज़ का इंपजार कर रहे भाई आपको पता चल गया प्रस्ता चार है आपको पता चल गया सेंपल फेल हो गए हैं आपको पता चल गया यह अधिकारी जिम्मेदार है इसकी जवाब देही है तो उसके उपर कारवाई क्यों नहीं की जा रही है हमने तो आज से दो हफ्ते पहले इन दोनों अधिकारियों के विशे में 23-10-2023, तो महिना हो गया, आज से पूरा एक महिना पहले 23-10-2023 को माननिय उप्राज्यपाल जी को अपने मुख्यमंत्री जी के रस्ते ये सिफारिश की हुई है कि इन दोनों ही अधिकारियों को S.B. दीपक कुमार और डॉक्टर नूतन मुडेजा को सस्पेंड कर दिया जाए और इनके उपर विभागिये कारवाई की जाए अब तक इनके उपर कारवाई क्यों नहीं की गई जब खुद विभाग के मंत्री ने सिफारिश कर रखी है कि इन अधिकारियों के उपर कारवाई की जाए इनको सस्पेंड किया जाए तो केंद्र सरकार इसके उपर क्यों बेठी हुई है आज मैं दुबारा से विभाग के मंत्री होने के नाते सिफारिश कर रहा हूं आप कह रहे हैं भरस्ताचार हुआ आप कह रहे हैं कि दवाईयां गडबड थी यह अधिकारी उसके जिम्मेदार है आप करवाई क्यों नह की तारीख में मैंने आपको बताया कि अफसर को आप डरेक्शन्स डे सकते हैं वह माने ना माने उसकी मर्दिये मैंने मौखिक और लिखिट एक नहीं दर्जनों डिरेक्शन इन अधिकारियों को दी है इन दवाईयों के ओडिट के विशे में स्पेसिफिक मैंने आपको दिखाया 21 मार्च 2023 में मैंने डिरेक्शन दिये और वो डिरेक्शन पूरी नहीं हुई उसका रिमाइंडर दुबारा से मैंने उनको लिखित में जुलाई में दिया कि भईया इसका क्या हुआ एक्शन टेकन रिपोह्ट दो उसका भी कोई जवाब नहीं आया तो अधिकारिए कि जवाब देही तो केंदर सरकार ने खत्म किये केंदर सरकार ने अधिकारिए कि झवाब देही खत्म कर दिये और नियो अठीकांटेबल तुको दे of Delhi they are not accountable to me they are not accountable to the Minister मंत्री के प्रति उनकी जवाब देही ही नहीं है थेंक यू केंद्र सरकार तो आप हमसे क्या पूछ रहे हैं कि उनसे पूछिए और उनसे पूछिए जिनके प्रति उनकी जवाब देही है अब यह कहना कि बाई सब ब्रस्टाचार हो रहा था मंत्री मिलके ब्रस्टाचार कर रहे थे अरे जो अफसर हमारी मीटिंग में हमारी डिरेक्शन नहीं सुन रहा उसको मैं कहता हूं आपने देखाओं का पिछले तीन अफते से मैं रोज जो है अस्पतालों के अंदर जाता हूं कि सर्प्राइज इंस्पेक्शन करता हूं तो में भी अगर आए हो तो आप बता दीजे पिछले तीन अफते से तो आप रोग देखते हैं कि रोज हम ट्विटर के अंदर वीडियो डालते हैं एक इंस्पेक्शन पर सुआसे सचे नहीं आ रहे हैं क्योंकि उनकी जवाब देहीं नहीं है उनको पता कि मंत्री हमारा क्या देखाए लेगा बुलाई सकता है नहीं जाएंगे तो नहीं जाएंगे